Good morning to all of you my dear friends. आज हम लोग प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोतों के अध्ययन के क्रम में कुछ ऐसे ग्रंथों की बात करेंगे, कुछ ऐसे धर्मशास्त्रों की बात करेंगे जो भारतीय संस्कृति के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी देते हैं। अभी तक हम लोग भारतीय इतिहास के स्रोतों के अंतर्गत, विशेषकर प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोतों के अंतर्गत पुरातात्विक स्रोत और साहित्यिक स्रोतों में काफ़ी कुछ चीज़ें विस्तार से पढ़ चुके हैं। साहित्यिक स्रोतों में मैंने आपको बताया था कि हम लोग अलग-अलग श्रेणियों में साहित्यिक ग्रंथों को बांट करके उनका अध्ययन करते हैं। जैसे कुछ साहित्यिक स्रोत ऐसे हैं जो मुख्यतः धार्मिक विषयों पर लिखे गए हैं, हालांकि उनसे केवल धार्मिक विषयों की जानकारी नहीं मिलती है, उनमें राजनीतिक विषय भी मिलते हैं, उनमें समाज के विषय में भी जानकारी है, उस समय की आर्थिक दशाओं के बारे में भी उनसे पता चलता है। लेकिन फिर भी जो भारतीय इतिहास की जानकारी देने वाले महत्वपूर्ण साहित्यिक स्रोत हैं, इनको मुख्यतया हम दो श्रेणियों में बांटते हैं। एक को देसी साहित्य कहा जाता है, जो भारतीयों द्वारा रचित हैं या भारत के संदर्भ में विशेषकर वर्णन किए गए हैं, और कुछ ऐसे भी साहित्यिक स्रोत हैं जो भारत के इतिहास पर प्रकाश डालते हैं, हालांकि उनमें जो जिक्र है, जो वर्णन है, वो विदेशी वृतांत के रूप में है, यानी जो विदेशी यात्री भारत की यात्रा पर आए, उन्होंने जो भारत को देखा, समझा, जाना, उसी के ऊपर उन्होंने अपनी रचनाएं तैयार की। तो इस तरह से भारत के साहित्यिक स्रोतों को प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन के रूप में एक महत्वपूर्ण स्रोत देखा जाता है, और इन महत्वपूर्ण स्रोतों को हम साहित्यिक स्रोतों को दो श्रेणियों में रख सकते हैं, एक हो गया देसी साहित्य और एक विदेशी साहित्य। तो हम लोग देसी साहित्य पर चर्चा कर रहे थे और देसी साहित्य के अंतर्गत मैंने आपसे कहा कि हम धार्मिक ग्रंथों को अलग करके पढ़ते हैं और कुछ ऐसे भी ग्रंथ हैं जो लौकिक विषयों पर लिखे गए हैं, यानी जिनका धर्म से वास्ता नहीं। मैंने उदाहरण भी आपके सामने रखा था, जैसे अर्थशास्त्र है, जैसे कल्हण की राजतरंगिणी है। तो ये ऐसे ग्रंथ हैं जो धर्म के विषय से इतर हैं। इनमें राजनैतिक विषय है, इनमें सामाजिक विषय है, इनमें आर्थिक विषय है। लेकिन कुछ ऐसे धार्मिक ग्रंथ जो धर्म को केंद्र बनाकर लिखे गए, केंद्र बिंदु उसमें, वो केंद्रीय विषय उसमें धर्म ही है, लेकिन फिर भी उसमें आप देखेंगे कि राजनैतिक, आर्थिक और सामाजिक विषयों के विषय में हमें जानकारी मिलती है। तो अब इसी के संदर्भ में हम लोग अब तक जो पढ़ चुके हैं वो धार्मिक ग्रंथ थे। इन धार्मिक ग्रंथों में वैदिक स्रोतों पर बात हुई। आपने अभी तक वैदिक साहित्य के बारे में पढ़ा था और विशेषकर मैंने आपको वैदिक और वैदिकोत्तर साहित्य दोनों श्रेणियां पढ़ा दी। वैदिक ग्रंथों की जब भी बात होगी, वैदिक स्रोतों की जब भी बात होगी, तो उसमें चार वेदों के अतिरिक्त प्रत्येक वेद के जो ब्राह्मण ग्रंथ रचित हैं या फिर जो आरण्यक और उपनिषद लिखे गए उनके बारे में आपने पढ़ा। फिर इसके बाद जो है आपने वैदिकोत्तर साहित्य के अंतर्गत उपवेद और इसके साथ साथ जो है उनके वेदांगों के बारे में अध्ययन किया। तो भी पिछली क्लास में आपने छह वेदांग और उपवेद के बारे में जाना। उम्मीद करता हूं कि वो सारी चीजें अब तक आपने तैयार कर ली होंगी, नोट्स आपने बना लिया होगा। आज हम लोग भारतीय संस्कृत के संदर्भ में जानकारी देने वाले कुछ अन्य महत्वपूर्ण आधारभूत ग्रंथों की बात करने जा रहे हैं। इन आधारभूत ग्रंथों की या फंडामेंटल टेक्स्ट की अगर बात की जाए तो इनमें आप देखेंगे कि कुछ धार्मिक ग्रंथ हैं, भले ही वो धार्मिक ग्रंथ हैं लेकिन कहीं ना कहीं मैं बार बार एक बात कह रहा हूं कि इनमें सामाजिक विषय, इनमें आर्थिक और राजनैतिक विषयों पर भी हमें महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। तो इन आधारभूत ग्रंथों के अंतर्गत सबसे महत्वपूर्ण जिक्र होता है स्मृतियों का। स्मृतियां प्राचीन भारतीय समाज, प्राचीन भारतीय धर्मशास्त्र के आधारभूत ग्रंथ माने जाते हैं। विशेषकर उस समय का समाज कैसा रहा होगा, उस समय के धार्मिक नियम कैसे थे, उस समय की संस्कृति कैसी थी, इन सब विषयों पर हमें इनसे बहुत अच्छी जानकारी मिलती है। तो स्मृतियों को प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोतों के रूप में एक महत्वपूर्ण आधारभूत ग्रंथ के रूप में देखा जाता है। ऐसे ही पुराणों का भी महत्व है, क्योंकि पुराणों में प्राचीन राजवंशों की कथाएं निहित हैं और इनसे हमें प्राचीन राजवंशों के शासनकाल की प्रमुख घटनाओं के बारे में जानकारी मिलती है और इसीलिए पुराणों को भी भारतीय इतिहास के स्रोतों के रूप में देखा गया। हालांकि स्मृतियां हों, चाहे पुराण हों या फिर महाकाव्यों की ही हम क्यों ना बात करें, रामायण और महाभारत, इनका केंद्रीय विषय धर्म ही है। धर्म को आधार बनाकर इन ग्रंथों की रचना की गई और इसीलिए धार्मिक साहित्य के अंतर्गत हम इन आधारभूत ग्रंथों की भी बात करेंगे, जिसमें आज हम लोग स्मृति, पुराण और महाकाव्यों की बात करेंगे। जिसमें स्मृतियों में आप देखें तो कुछ नाम भी मैंने सामने लिखा है, जैसे मनुस्मृति है, याज्ञवल्क्य स्मृति है, नारद स्मृति है, पराशर स्मृति है, बृहस्पति स्मृति है, कात्यायन, विष्णु और देवल स्मृति है।
फिर पुराणों की बात की जाए तो जिनकी कुल संख्या 18 है, इनमें मत्स्य पुराण सर्वाधिक प्राचीन है, वायु पुराण भी काफ़ी प्राचीन माना जाता है और इसके अतिरिक्त विष्णु पुराण, भागवत पुराण, मार्कंडेय पुराण, ऐसे कई पुराण हैं जो हमें भारतीय इतिहास के विषय में विविध जानकारी देते हैं। फिर महाकाव्यों में रामायण और महाभारत को भारत का आर्ष महाकाव्य कहा जाता है। आर्ष का मतलब होता है प्राचीन महाकाव्य, और ये सबसे प्राचीन महाकाव्य जो है वो कहीं ना कहीं आप देखें तो गुप्त काल में संकलित माने जाते हैं। तो आज हम लोग इसी पर बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं स्मृतियों से। स्मृति ग्रंथ, स्मृतियां हिंदू धर्म के कानूनी या विधि ग्रंथ माने जाते हैं या विधि ग्रंथ मानी जाती हैं। ये पद्य में लिखी गई हैं, ये पद्य में लिखी गई हैं, पद्य में लिखी गई हैं, परंतु विष्णु स्मृति विष्णु स्मृति गद्य में लिखी गई है, गद्य में लिखी गई है। इनका संकलन इनका संकलन अलग अलग कालों में हुआ है।
कुछ प्रमुख स्मृतियां स्मृतियां इस प्रकार इस प्रकार हैं। तो जैसा आप देख रहे हैं कि जो प्राचीन भारतीय समाज था या प्राचीन भारतीय संस्कृति थी, उसमें कुछ सामाजिक नियम निर्धारित किए गए थे, उसमें राज्य के कुछ नियम बनाए गए थे और उन्हीं नियमों का जो संग्रह है उनको स्मृतियां कहा जाता है। तो स्मृतियां एक तरीके से अगर आप देखें लॉ टेक्स्ट है, लॉ बुक है, यानी प्राचीन भारतीय समाज के जो नियम कानून या व्यवस्थाएं थी प्रचलन में, उन पर जिन नियमों का संग्रह तैयार किया गया उन्हीं संग्रह को स्मृतियां कहा जाता। तो इसी कारण से यहाँ पर पहली लाइन ही आपको क्या जानकारी दे रही है कि ये हिंदू धर्म के कानूनी या विधि ग्रंथ माने जाते हैं। तो स्मृतियां एक तरीके से लॉ टेक्स्ट के रूप में एक्सेप्ट की गई हैं। हालांकि आज जैसे आप देखते हैं भारत का संविधान है जो हमारे देश का आधारभूत कानून है, तो आज के संविधान से तो इसकी तुलना करना कतई उचित नहीं होगा, लेकिन कभी-कभी आप देखिएगा कि भारत का जो संविधान है इसको एक तरीके से समतुल्य माना जाता है मनुस्मृति के। और यही कारण है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो हमारे भारतीय संविधान के निर्माता, उनको भारत का आधुनिक मनु कहा गया। क्यों? क्योंकि मनुस्मृति की रचना जिन्होंने की मनु, उनको एक तरीके से आदि पुरुष के रूप में संज्ञा दी गई है, उन्हें राज्य का प्रथम कर्ता माना गया है। तो माना यह जाता है कि मनु ने सामाजिक विधान तैयार किए थे कि समाज में रहने वाले लोगों को किस व्यवस्था का पालन करना चाहिए, किन नियमों का पालन करना चाहिए। तो इसी कारण से इसे एक तरीके से धर्म ग्रंथ के साथ-साथ कानूनी ग्रंथ के तौर पर भी स्वीकार किया गया। यानी जो मनु का धर्मशास्त्र है, है ये धार्मिक विषयों पर केंद्रित, धार्मिक नियमों पर केंद्रित है, लेकिन धर्म को आधार बनाकर समाज में जो व्यवस्थाएं प्रचलित थी, समाज में जो नियम प्रचलित थे, उन्हीं की व्याख्या इसके अंतर्गत की गई। तो सबसे पहली चीज तो आपको यही ध्यान रखना है कि स्मृतियां हिंदू धर्म के कानूनी या विधि ग्रंथ माने जाते हैं। ये पद्य में लिखी गई हैं। एकमात्र स्मृति विष्णु स्मृति है जो गद्य में लिखी, यानी प्राचीन काल में जिन स्मृतियों का संकलन हुआ उनमें अधिकांश स्मृतियां पद्यात्मक शैली में लिखी गई, यानी पोएटिक फॉर्म में लिखी गई, और एकमात्र स्मृति है विष्णु स्मृति जिसे गद्य में रचा गया। और इसके साथ साथ इनका संकलन अलग-अलग समय में हुआ है, जिनमें से कुछ प्रमुख स्मृतियों के बारे में अब हम लोग आगे देखते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं, पहली स्मृति, सबसे प्राचीन स्मृति, वो है मनु स्मृति।
मनुस्मृति। मनु का धर्मशास्त्र, मनु का धर्मशास्त्र हिंदू धर्म के संबंध में, हिंदू धर्म के संबंध में प्रमुख और सबसे अधिक, प्रमुख और सबसे अधिक प्रमाणिक, सबसे अधिक प्रमाणिक ग्रंथ है, ग्रंथ है और हिंदू समाज और सभ्यता, हिंदू समाज और सभ्यता के लोकमान्य स्वरूप को प्रकट करता है, लोकमान्य स्वरूप को प्रकट करता है। मनु का नाम, मनु का नाम अत्यंत प्राचीन, अत्यंत प्राचीन काल से, प्राचीन काल से कई रूप में मिलता है, कई रूप में मिलता है। ये मानव जाति के, ये मानव जाति के आदि पुरुष, आदि पुरुष राज संस्था के, राज संस्था के प्रथम कर्ता, प्रथम कर्ता, राज संस्था के प्रथम कर्ता तथा धर्म के, तथा धर्म के प्रथम व्यवस्थापक प्रथम व्यवस्थापक माने जाते हैं, माने जाते हैं। तो इस वर्णन से एक बात आपको स्पष्ट तौर पर समझ में आ गई होगी कि मनु प्राचीन भारतीय इतिहास के संदर्भ में एक बहुत महत्वपूर्ण नाम हो जाता है, क्योंकि जो मनु ने ये धर्मशास्त्र लिखा मनुस्मृति, ये ना केवल सर्वाधिक प्राचीन है, ना केवल सबसे प्राचीन है, बल्कि इसमें आप देखेंगे कि हिंदू धर्म के संबंध में जो हमें प्रामाणिक जानकारी मिलती है, जो हिंदू समाज और सभ्यता के लोकमान्य स्वरूप की जानकारी मिलती है, आज भी भारतीय समाज में, विशेषकर हिंदू समाज में, जो आपको व्यवहार मिलेगा, जो आपको आचार विचार मिलेगा, उसका मूल आधार मनु को ही माना जाता कि मनु के समय ही इस तरह के सामाजिक नियमों की रचना हुई थी। तो इस कारण से मनु को जो है वो प्राचीन काल से ही कई नामों से भिन्न भिन्न रूपों से देखा गया। इन्हें मानव जाति का आदि पुरुष, आदि पुरुष कहने का मतलब है जहां से मानव की सृष्टि हुई, जहां से मानव की रचना हुई। तो मानव जाति के आदि पुरुष कहने का अर्थ यह है कि इन्होंने ही मानव समाज के नियमों का निर्धारण किया। फिर इसके साथ साथ राज्य संस्था, यानी जिस व्यवस्था के तहत आज हम लोग रहते हैं, जो प्राचीन समय में समाज को चलाने के लिए एक राजनैतिक व्यवस्था बनाई गई थी जिसे राज्य कहा जाता है, उस राज्य संस्था का जन्म भी, उसके कर्ता भी मनु ही माने जाते हैं। और धर्म के व्यवस्थापक, प्रथम व्यवस्थापक कहने का मतलब कि धर्म जैसी व्यवस्था को बनाने में भी इन्हीं का योगदान रहा। तो मनुस्मृति के बारे में दो तथ्य तो बहुत महत्वपूर्ण है जो आपको याद रखना है कि भारत, भारतीय संस्कृति के विषय में जो अन्य आधारभूत ग्रंथ हमें मिलते हैं, जो विशेषकर हिंदू धर्म के कानूनी ग्रंथ माने जाते हैं, उनमें मनुस्मृति को सबसे प्राचीन माना गया है, सबसे प्राचीन। तो अगर आपसे प्रश्न ये पूछे मनुस्मृति क्या है, तो हिंदू समाज के नैतिक नियमों की व्याख्या करने वाला ग्रंथ, हिंदुओं के धार्मिक और सामाजिक नियमों की व्याख्या करने वाला ग्रंथ, हिंदू संस्कृति पर प्रकाश डालने वाला ग्रंथ, या हिंदुओं के सामाजिक और आप कह सकते हैं धार्मिक कानूनों पर प्रकाश डालने वाला ग्रंथ है। यानी ये उनके कानूनी ग्रंथ है, ये उनके लॉ टेक्स्ट है। तो मनुस्मृति कानूनी ग्रंथ है, लॉ टेक्स्ट है, जिसमें आज जैसे कानून नहीं बल्कि सामाजिक कानूनों का अधिकतर उल्लेख मिलता है। ये सबसे प्राचीन है और इसकी रचना मौर्योत्तर काल में यानी पोस्ट मौर्य एज में, विशेषकर शुंग काल में हुई थी। तो ये दो तथ्य तो बहुत ही महत्वपूर्ण है कि मनुस्मृति की रचना कब हुई थी, पोस्ट मौर्य एज में, मौर्योत्तर काल में, और उस समय मगध की सत्ता शुंग राजवंश के हाथ में थी। तो शुंग काल में ही मनुस्मृति की रचना हुई और इस तरह से सभी स्मृतियों में सबसे प्राचीन है। और मनुस्मृति में सामाजिक विधान दिए गए हैं, प्राचीन सामाजिक व्यवस्था के बारे में जानकारी दी गई है। इसमें आप देखेंगे चारों वर्णों का उल्लेख है। चार वर्ण मैंने आपको पिछली क्लास में भी वैदिक साहित्य पढ़ाते समय बताया था कि वैदिक काल में जो वर्ण व्यवस्था का जन्म हुआ उसमें चार वर्ण बने, एक ब्राह्मण, एक क्षत्रिय, एक वैश्य और एक शूद्र। तो ये जो चार वर्ण की व्यवस्था आई इसका जिक्र भी मनुस्मृति में है और इसके साथ साथ विभिन्न जातियों का भी उल्लेख इसके अंतर्गत किया गया। यानी कास्ट सिस्टम का जो जन्म होता, ओरिजिन होता है, उस कास्ट सिस्टम के बारे में भी जानकारी हमें मनुस्मृति से मिलती है। इसमें ब्राह्मणों को काफी सर्वोच्च स्थिति में दिखाया गया है, शूद्रों को बहुत कमजोर सामाजिक स्थिति का बताया गया है और शूद्रों की स्थिति इस तरह से रखी गई है जिसके कारण आप देखेंगे कि एक सामाजिक भेदभाव दिखाई देगा। यानी ब्राह्मण सामाजिक पायदान में बहुत ऊपर है, शूद्र बहुत नीचे है। मनुस्मृति में तो यहां तक जिक्र है कि ब्राह्मणों को शूद्रों के हाथ से अन्न नहीं ग्रहण करना चाहिए। ऐसे ही स्त्रियों की स्थिति भी बहुत कमजोर दिखाई गई है। तो उस समय की जो भारतीय सामाजिक दशा थी उसके बारे में एक प्रमाणिक जानकारी हमें इस स्रोत से मिलती है और इसीलिए मनुस्मृति का भारतीय इतिहास के स्रोतों के रूप में अध्ययन किया जा सकता है। यह कारण भी है कि आज आप देखिएगा जो खासकर दलित समाज है, यानी जो शेड्यूल कास्ट वर्ग है, वो जब भी कोई बहुत ही जातीय व्यवस्था का समर्थन करता है तो उसे मनुवादी कहते हैं। तो मनुवादी कहने का मतलब ही यही हो जाता है कि जो कास्ट सिस्टम को फेवर करे, जो ब्राह्मणों की सुपीरियरिटी को फेवर करे, उन्हें मनुवादी भी कहा जाता है। तो यहाँ पर मनु ने अपनी रचना में चूंकि ब्राह्मणों की सामाजिक स्थिति को बहुत सर्वोच्च बताया, इसीलिए आगे चलकर आप देखेंगे कि जब इस सामाजिक भेदभाव के खिलाफ एक आंदोलन हुआ भारत में, तो मनुस्मृति का जो है काफी खंडन किया गया, मनुस्मृति की काफी आलोचना हुई, या ब्राह्मण धर्म के समर्थकों को मनुवादी भी कहा गया। तो आज भी आप देखेंगे कि मनु को एक रूप में देखा जाए तो जातीय व्यवस्था का पोषक माना जाता है। तो ये कॉन्सेप्ट अगर आप समझते हैं तो मनुस्मृति के संदर्भ में 10-12 तरीके से प्रश्न बन सकता, आप उसका उत्तर दे सकेंगे। लेकिन कुल मिलाकर के मनुस्मृति का भारतीय इतिहास के स्रोतों के रूप में अध्ययन इसलिए महत्वपूर्ण है कि हमें प्राचीन भारतीय समाज और संस्कृति या उसके कानूनी स्वरूप को समझने में बहुत सहायक है। यानी अगर आज की जो वर्तमान की भारत की जातीय व्यवस्था में कई तरह के संकट दिखाई देते हैं, उसकी समस्या की जड़ें आप जानना चाहते हैं तो मनुस्मृति इसके बारे में एक प्रमाणिक जानकारी का स्रोत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद।
नेक्स्ट महत्वपूर्ण है याज्ञवल्क्य स्मृति। याज्ञवल्क्य स्मृति, देखिए याज्ञवल्क्य स्मृति अगर देखा जाए तो ये मनु की अपेक्षा अधिक सुव्यवस्थित और कहीं ना कहीं माना जाता है कि ये बहुत बेहतर तरीके से लिखा गया। इसमें जो मनु की सामाजिक व्यवस्था है लगभग उसी सामाजिक व्यवस्था का पालन दिखाई देगा, लेकिन इसमें थोड़ा बहुत अंतर भी दिखाई देगा। जैसे मनु स्मृति में एक ब्राह्मण युवक को, एक ब्राह्मण पुरुष को एक शूद्र कन्या से विवाह की अनुमति दी गई, लेकिन याज्ञवल्क्य स्मृति इस बात की खंडन करता है, वो कहता है एक ब्राह्मण परिवार के सदस्य का विवाह, ब्राह्मण पुरुष का विवाह एक शूद्र जात की कन्या से नहीं हो सकता। तो ये और सामाजिक कठोरता को अच्छे से व्यक्त करता है। तो इसके बारे में आप यहां पर सबसे पहला पॉइंट यही लिखिए कि याज्ञवल्क्य का धर्मशास्त्र, याज्ञवल्क्य का धर्मशास्त्र मनु की अपेक्षा, मनु की अपेक्षा अधिक सुव्यवस्थित, अधिक सुव्यवस्थित एवं संक्षिप्त है, अधिक सुव्यवस्थित एवं संक्षिप्त है। मनु ने ब्राह्मण को शूद्र कन्या, ब्राह्मण को शूद्र कन्या के साथ, के साथ विवाह की, विवाह की अनुमति, अनुमति दी है, किंतु याज्ञवल्क्य ने, किंतु याज्ञवल्क्य ने, याज्ञवल्क्य ने इसका विरोध किया है, इसका विरोध किया है, इसका विरोध किया है। तो मनु और याज्ञवल्क्य के धर्मशास्त्र में कुछ मौलिक अंतर हैं, बाकी काफी समानताएं हैं। जैसे याज्ञवल्क्य स्मृति भी उसी ब्राह्मण व्यवस्था का पोषण करता है, उसी जातीय व्यवस्था का समर्थन करता है जिसकी संरचना मनु ने तैयार की थी। यानी समाज में ब्राह्मणों की सर्वोच्चता की वकालत याज्ञवल्क्य स्मृति में भी की गई है। शूद्रों की स्थिति इसमें भी बहुत कमजोर दिखाई गई है, लेकिन फिर भी कुछ मौलिक अंतर हैं जहां पर मैंने सबसे महत्वपूर्ण अंतर का जिक्र कर दिया। देखिए, ये इस तरह से जो टॉपिक आप पढ़ रहे हैं, विशेषकर मैं उन बच्चों को ध्यान में रखकर ही इन चीज़ों का डिस्कस कर रहा हूं जो चाहे डीएसएसबी की टीजीटी पीजीटी की तैयारी में लगे हैं, चाहे यूपी टीजीटी पीजीटी की तैयारी में लगे हैं। लेकिन जब आप टीचिंग पोर्टल के डिफरेंट एग्जाम में तैयारी करेंगे, विशेषकर टीजीटी और पीजीटी, तो उसमें आप देखेंगे इतिहास से पूछे जाने वाले प्रश्नों में आपको प्रश्नों की एक डेप्थ मिलेगी, केवल सुपरफिशियल नॉलेज नहीं। अगर आप जनरल स्टडी के लेवल पर देखें तो हो सकता है इतना ही प्रश्न आपके लिए काफ़ी है कि भारत की सबसे प्राचीन स्मृति कौन सी है, वो किस काल में लिखी गई है, प्राचीन भारतीय हिंदू समाज पर लिखे गए कानूनी ग्रंथों को क्या कहा जाता है, बस हो गया। लेकिन अगर आप टीजीटी पीजीटी जैसी परीक्षा की तैयारी में लगे हैं तो थोड़ा सा विस्तार से आपको जानकारी की आवश्यकता पड़ेगी। तो यहां पर कुल मिलाकर के जब भी स्मृतियों की बात करेंगे तो दो का नाम जरूर याद रखिएगा। वैसे मैंने आपको बताया कई स्मृतियां लिखी गई हैं, जिसमें दो का नाम इसलिए जरूरी है क्योंकि मनुस्मृति की तरह ही याज्ञवल्क्य स्मृति भी काफी पुरानी है। और याज्ञवल्क्य स्मृति भी लगभग आप देखेंगे तो इसकी रचना जो है वो लगभग 100 ईसा पूर्व से लेकर के और 300 ईस्वी के बीच में, यानी 100 बीसी से लेकर के 300 एडी के बीच में इसकी रचना हुई है। तो आप ये कह सकते हैं कि लगभग मौर्योत्तर काल में ही ये भी रचित है, ये भी मौर्योत्तर काल की रचना है। तो मनुस्मृति की तरह ही याज्ञवल्क्य स्मृति भी प्राचीन है। तो अगर एग्जाम में आ गया भारत की दो प्राचीनतम स्मृतियां कौन सी हैं, तो मनु और याज्ञवल्क्य स्मृति। समझ गए। इसमें भी सामाजिक नियमों का ही वर्णन है, इसमें ही सामाजिक विधान दिए गए हैं, इसमें भी ब्राह्मण व्यवस्था का पोषण किया गया है, ब्राह्मणों को सर्वोच्च बताया गया है, शूद्रों की स्थिति दयनीय दिखाई गई है। और इस तरह से भारतीय समाज और संस्कृति को जानने के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण आधार ग्रंथ के रूप में इसे भी स्वीकार किया गया। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बाद आ जाते हैं, नेक्स्ट है पुराण।
एक देवल स्मृति भी देख लीजिए, क्या पता एग्जाम में उससे भी रिलेटेड आ जाए। हालांकि देवल स्मृति की रचना पूर्व मध्यकाल में हुई है, लेकिन फिर भी एक पॉइंट इसका महत्वपूर्ण है जिसके बारे में मैं यहां पर जिक्र जरूर करना चाहूंगा। तो नेक्स्ट आप लिख लीजिएगा देवल स्मृति। देवल स्मृति, देखिए सबसे पहली चीज कि देवल स्मृति की रचना बहुत बाद की है। ये लगभग पूर्व मध्यकाल यानी गुप्त काल के पतन के बाद जो युग शुरू होता है जिसे हम प्री मेडिवल एज कहते हैं, ये पूर्व मध्यकाल की रचना है, पूर्व मध्यकाल की रचना। लेकिन ये महत्वपूर्ण क्यों है? महत्वपूर्ण इस सेंस में है कि इस समय भारतीय समाज एक संक्रमण की अवस्था से गुजर रहा था, एक ट्रांजिशनल फेज था जिसमें बहुत सारे आप देखेंगे मुस्लिम आक्रमण होते हैं भारत पर, और इसी मुस्लिम आक्रमण के दौरान भारत में धर्मांतरण की प्रक्रिया शुरू होती है। धर्मांतरण आप समझते ही होंगे, रिलीजियस ट्रांसफॉर्मेशन, यानी किसी को हिंदू धर्म से मुस्लिम बना दिया जाए या अन्य धर्मों में उसे बदल दिया जाए तो उसे धर्मांतरण की व्यवस्था कहते हैं। तो स्वाभाविक है कि पूर्व मध्यकाल में जब भारत पर मुस्लिम आक्रमण होता है तो एक सामाजिक संक्रमण का दौर शुरू होता है, रूपांतरण की व्यवस्था शुरू होती है, जिसमें आप पाएंगे बहुत सारे लोग हिंदू धर्म छोड़ करके इस्लाम धर्म का वर्ण करते हैं। तो ऐसे में देवल स्मृति ये सामाजिक विधान देती है कि अगर कोई मूलतः जो हिंदू था वो मुसलमान बन गया, वो कैसे पुनः हिंदू धर्म में वापसी कर सकता है, यानी जिसको आप आजकल की भाषा में घर वापसी कहते हैं। तो घर वापसी का मतलब सीधा सा यहाँ पर यही है कि जो अपने मूल धर्म को छोड़कर अन्य धर्म में चला गया हो वो अपने मूल धर्म की ओर कैसे लौटे, इसका विधान देवल स्मृति में मिलता है। और इसीलिए मैं यहाँ पर देवल स्मृति का भी जिक्र करना चाहूँगा। तो आप इसमें लिख सकते हैं कि इसमें मूलतः इसमें मूलतः सामाजिक सामाजिक रूपांतरण सामाजिक रूपांतरण के विषय मिलते हैं विषय मिलते हैं और इसमें और इसमें उन हिंदुओं को उन हिंदुओं को पुनः हिंदू धर्म में पुनः हिंदू धर्म में शामिल करने शामिल करने का विधान मिलता है, विधान मिलता है जिन्होंने जिन्होंने मुस्लिम धर्म अपना लिया था, मुस्लिम धर्म अपना लिया था, अपना लिया था। तो ये है कुल मिलाकर के स्मृतियों के विषय में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अब इसके साथ साथ यहाँ पर मैं दो अन्य महत्वपूर्ण ग्रंथों का भी जिक्र करना चाहूँगा जो सामाजिक व्यवस्था के विषय में जानकारी देते हैं। इसमें से एक ग्रंथ का नाम है मिताक्षरा। मिताक्षरा जो कि बारहवीं शताब्दी में लिखी गई है। ये बारहवीं शताब्दी की रचना है और इसके जो रचनाकार हैं, इसके जो लेखक हैं, उनका नाम है विज्ञानेश्वर। विज्ञानेश्वर। और ऐसे ही बारहवीं शताब्दी की एक अन्य महत्वपूर्ण रचना है, उसका नाम है दायभाग। दायभाग ये भी बारहवीं सदी की ही रचना है और इसके जो रचनाकार हैं उनका नाम है जीमूत वाहन। जीमूत वाहन। तो इन दो ग्रंथों का भी यहां पर उल्लेख क्यों कर रहा हूं, क्योंकि इसमें उत्तराधिकार संबंधी नियम दिए गए हैं। उत्तराधिकार संबंधी नियमों का विधान मिलता है। मतलब पिता की संपत्ति में पुत्र का जो हिस्सा होता है उसके संदर्भ में मिताक्षरा और दायभाग भी एक तरीके से आप देखें कानूनी ग्रंथ हो जाते हैं। तो जैसे स्मृतियां जो है वो प्राचीन भारतीय हिंदू समाज के कानूनी ग्रंथ माने गए हैं, ऐसे उत्तराधिकार संबंधी नियमों का वर्णन करने वाले दो अन्य महत्वपूर्ण ग्रंथ जो कि मध्यकाल की रचनाएं मानी गई हैं, विशेषकर ये बारहवीं शताब्दी में लिखी गई मिताक्षरा और दायभाग, ये इस बात का वर्णन करते हैं कि पिता की संपत्ति में जो है वो किस तरह से पुत्र का वो हिस्सा था। तो बारहवीं शताब्दी में जो मिताक्षरा लिखी गई ये कहती है कि पिता के जीवन काल में ही जो है पुत्र को संपत्ति में हिस्सा दिया जा सकता है, जबकि दायभाग कहता कि नहीं, पिता की मृत्यु के बाद ही पुत्र को जो है संपत्ति में हिस्सा मिलना चाहिए। तो ये उस समय के सामाजिक व्यवस्थाओं की जानकारी देता। विज्ञानेश्वर जो है आप आगे पढ़ेंगे, चालुक्य वंश के एक महान राजा हुए थे विक्रमादित्य षष्ठ, उनके दरबारी कवि थे और उन्होंने ही इसकी रचना की है। तो कम से कम जब भी भारतीय समाज और संस्कृत के विषय में हम अन्य आधारभूत ग्रंथों की बात करेंगे तो आप यहाँ पर स्मृतियों की बात करेंगे, जिसमें मैंने कहा मनु स्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति और पूर्व मध्यकाल की एक महत्वपूर्ण स्मृति है देवल स्मृति, इसका नाम जरूर लेंगे। लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पर उत्तराधिकार संबंधी नियमों का वर्णन करने वाला महत्वपूर्ण ग्रंथ है मिताक्षरा और दायभाग, जिसमें मिताक्षरा के रचनाकार हैं विज्ञानेश्वर और दायभाग के रचनाकार हैं, लेखक हैं जीमूतवाहन। तो ये हो गया आपका स्मृतियों से संबंधित विषय। अब आ जाते हैं पुराण। देखिए पुराण जो शब्द है, अगर इसका शाब्दिक अर्थ देखा जाए, शाब्दिक अर्थ, तो इसका मतलब होता है प्राचीन आख्यान, प्राचीन आख्यान, प्राचीन आख्यान। तो प्राचीन आख्यान का मतलब क्या हुआ? जिसमें प्राचीन कथाएं मिलती हों, पुरानी कथाएं, और खासकर पुराणों को एक तरीके से प्राचीन राजवंशों के विषय में जानने का एक महत्वपूर्ण प्रमाणिक स्रोत माना गया है। तो इससे प्राचीन राजवंशों, प्राचीन राजवंशों की जानकारी मिलती है, की जानकारी मिलती है। पुराणों में कुछ इस तरह की रचना है कि महाभारत युद्ध के पश्चात छठी शताब्दी ईस्वी तक भारत के विभिन्न क्षेत्रों में शासन करने वाले जो विभिन्न राजवंश हुए उनके विषय में वर्णन किया गया। तो इसीलिए इनको प्राचीन राजवंशों की जानकारी का स्रोत माना गया है। अब इनकी कुल संख्या 18 है, यानी कुल कितने पुराण हैं, तो आंसर हो जाएगा 18। और इनके अगर रचनाकार की बात की जाए तो कुछ स्रोतों में, कुछ स्रोतों में इसके रचनाकार माने गए हैं लोमहर्ष ऋषि और उनके बेटे लोमहर्ष और उनके बेटे उग्रश्रवा, उग्रश्रवा। तो लोमहर्ष और उग्रश्रवा इसके रचनाकार माने गए। हालांकि एक अन्य स्रोत है जो ये कहता है कि पुराणों की रचना वेदव्यास ने की थी। तो इस पे दो मत मिलते हैं, पुराणों के रचनाकार वेदव्यास भी माने जाते हैं और पुराणों के रचनाकार मुख्यतः लोमहर्ष और उनके बेटे उग्रश्रवा माने जाते हैं। अब इनमें सबसे जो प्राचीन पुराण है, सबसे प्राचीन पुराण की अगर बात की जाए तो इसमें आप देखेंगे नाम आता है मत्स्य पुराण का, कुछ स्रोत इसके साथ साथ जो है मत्स्य पुराण के साथ साथ आप देखेंगे वायु पुराण को भी काफी प्राचीन मानते हैं और इन पुराणों का संकलन भी अलग-अलग काल में हुआ है। तो वायु पुराण इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें गुप्त वंश के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी मिली है। ऐसे ही मत्स्य पुराण से हमें शुंग वंश के विषय में जानकारी मिली है। तो अलग-अलग पुराणों में अलग-अलग राजवंशों का वर्णन है, लेकिन कुल मिलाकर के इस पर अगर आपसे प्रश्न पूछा गया तो तीन चार बातें आपको ध्यान रखनी है। पुराणों को भारतीय संस्कृति के अन्य आधारभूत ग्रंथों में इसलिए शामिल किया जाता है क्योंकि ये हमें प्राचीन भारतीय समाज और संस्कृति के साथ-साथ उसके राजनैतिक विषयों के विषय में भी जानकारी देते हैं। तो प्राचीन भारतीय इतिहास को जानने के साधन के तौर पर पुराण भले ही धार्मिक विषय से संबंधित हों, लेकिन फिर भी ये हमें राजनैतिक और सामाजिक विषय के विषय में भी कुछ आधारभूत जानकारी देते हैं और इसीलिए पुराणों का महत्व है। पुराण शब्द का शाब्दिक अर्थ है प्राचीन आख्यान, यानी इसमें प्राचीन कथाएं हैं, पुराने राजवंशों के विषय में जानकारी मिलती है। इनकी कुल संख्या 18 है। एक मान्यता के अनुसार इसके रचनाकार लोमहर्ष ऋषि थे और उनके बेटे उग्रश्रवा ने इसकी रचना की थी, लेकिन एक दूसरी मान्यता कहती है कि पुराणों की रचना वेदव्यास ने की थी। पुराणों की कुल संख्या 18 है, जिसमें प्राचीन पुराण मत्स्य पुराण है, इसे सबसे पुराना या सबसे प्राचीन पुराण माना गया और इससे मौर्योत्तर कालीन घटनाओं की जानकारी मिलती है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ मत वायु पुराण को भी काफी प्राचीन मानते हैं, जिसका संबंध गुप्त वंश से जोड़ा जाता है। तो इस तरीके से पुराण भी भारतीय इतिहास के एक महत्वपूर्ण स्रोत स्वीकार किए गए। अब आ जाते हैं अंत में महाकाव्य पर। महाकाव्य यानी इपिक। तो भारतीय संस्कृत में जब भी हम संस्कृत के महाकाव्यों की बात करते हैं तो दो सबसे प्रसिद्ध हैं, रामायण एवं महाभारत। रामायण और महाभारत को दो प्रसिद्ध महाकाव्यों का दर्जा प्राप्त है, जिसमें आप जानते हैं कि रामायण की रचना किसने की थी? महर्षि वाल्मीकि ने। महर्षि वाल्मीकि ने। और महाभारत की रचना किसने की थी? तो महर्षि वेदव्यास ने। महर्षि वेदव्यास ने। हालांकि इनके संकलन को, अंतिम संकलन को लेकर विवाद है, लेकिन तब भी अधिकांश मतानुसार अगर देखा जाए तो आप पाएंगे कि इनका अंतिम रूप से संकलन इनका अंतिम रूप से संकलन गुप्त काल में हुआ, गुप्त काल में हुआ। यानी लगभग 400 ईस्वी के आसपास, 400 एडी के आसपास रामायण और महाभारत अपने अंतिम संकलन के रूप में सामने आते हैं। तो ये गुप्तकालीन संकलन माने जाते हैं, यानी इनका अंतिम संकलन गुप्त काल में हुआ और इसके रचनाकार में रामायण के रचनाकार महर्षि वाल्मीकि और महाभारत के महर्षि वेदव्यास हैं। अब अगर हम रामायण का जिक्र करें तो रामायण में प्रारंभ में माना जाता है कि केवल 6000 श्लोक थे। बाद में जब इसका संकलन आगे किया गया तो श्लोकों की संख्या जो है बढ़कर 12000 हो गई और फिर इसके बाद अंत में इसमें जो है वो 24000 श्लोक मिलते हैं। तो रामायण में कुल 24000 श्लोक दिए गए हैं और यही कारण है कि इसे एक अन्य नाम से भी जाना जाता है। इसे कहते हैं चतुर्विंशति, चतुर्विंशति साहस्री संहिता, साहस्री संहिता। इसे चतुर्विंशति सहस्री संहिता कहते हैं। सहस्री शब्द का मतलब संस्कृत भाषा का शब्द है, हजार में होता है। चतुर्विंशति का मतलब होता है चौबीस, तो चौबीस हजार। सती का मतलब इसमें सौ से यहाँ पर सहस्री का मतलब हजार, और इस तरीके से चौबीस हजार श्लोकों का संग्रह इसमें है, इसीलिए इसका नाम चतुर्विंशति सहस्री संहिता है। तो इसके संदर्भ में तीन चार बातें आप ध्यान दीजिएगा। रामायण का संकलन लगभग 400 ईस्वी के आसपास माना जाता है, यानी गुप्तकालीन संकलन है। गुप्त काल में इसका अंतिम रूप से संकलन हुआ। इसके संकलनकर्ता महर्षि वाल्मीकि हैं और महर्षि वाल्मीकि को भारत का आदि कवि कहा गया है। आदि कवि मतलब कवि के प्रणेता माने गए हैं ये, जहां से कवि की शुरुआत होती है। तो आदि कवि मतलब प्रथम कवि कह सकते हैं आप। और रामायण को भारत का आदि काव्य कहा गया है। आदि काव्य कह लीजिए या इसे आर्ष महाकाव्य कहते हैं। आर्ष महाकाव्य का मतलब होता है प्राचीनतम महाकाव्य है। तो रामायण भारत का प्राचीनतम महाकाव्य है या आर्ष महाकाव्य है या आदि काव्य है, और इसके जो संकलन करता थे महर्षि वाल्मीकि, इन्हीं को भारत का आदि महाकवि कहा जाता है या आदि कवि कहा गया है। इसमें प्रारंभ में 6000 श्लोक थे, वर्तमान में 24000 श्लोक हैं और इसे चतुर्विंश सहस्री संहिता के नाम से भी जाना जाता है। इसका अंतिम रूप से संकलन गुप्त काल में हुआ था। ये हो गई रामायण की बात। अब इसी तरीके से हम यहाँ पर महाभारत को देखते हैं।
देखिए, महाभारत के विषय में आप ये तथ्य जरूर जानते हैं कि इसे विश्व का सबसे लंबा महाकाव्य माना गया है। विश्व का सबसे लंबा महाकाव्य का दर्जा इसे प्राप्त है, सबसे बड़ा महाकाव्य है, द ग्रेटेस्ट इपिक या most lengthiest epic of the world. संसार में इतना बड़ा महाकाव्य रचा नहीं गया। जब इसकी रचना हुई तो प्रारंभ में इसमें 8800 श्लोक थे और इस समय इसका प्राचीन नाम था जय संहिता। इसे जय संहिता के नाम से, यानी इसका मूल नाम था जय संहिता, क्योंकि इसमें विजय संबंधी गाथाएं हैं। तो जय संहिता का मतलब होता है विजय गाथा, ठीक है। तो इसमें महाभारत युद्ध का वर्णन मिलता है, जिसमें कौरवों की पराजय हुई, पांडवों की विजय हुई, इसी का वर्णन है। तो इसीलिए इसका प्राचीन नाम था जय संहिता, जिसमें विजय गाथा है। 8800 श्लोक थे। फिर बाद में इन श्लोकों की संख्या बढ़ करके इसमें 24,000 हो गई। जब इसमें 24,000 श्लोक हो गए तो इसका नाम पड़ा भारत। इसे भारत संहिता कहा गया। और इसका कारण क्या था कि इसमें वैदिक जन भरत के वंशजों की कथा है। इसका भारत नाम पड़ने की वजह थी कि इसमें वैदिक जन, वैदिक जन भरत के वंशजों की कथा मिलती है, वंशजों की कथा मिलती है। और भरत से जो यहाँ पर आगे का वंश रहा, वंशावली रही, उसी के बारे में वर्णन किया गया। अंत में महाभारत में कुल 1 लाख श्लोक हो गए, 1 लाख श्लोक हो गए और तब जाकर इसका नाम पड़ गया महाभारत। तो इसमें अंतिम संकलन जो इसका हुआ है ये भी लगभग 400 ईस्वी के आसपास, यानी गुप्त काल में, जैसा मैंने बताया इसके संकलनकर्ता महर्षि वेदव्यास माने गए हैं। लेकिन इसका अलग-अलग कालों में अलग-अलग रूपों में संकलन होता रहा और अंतिम संकलन वो 400 ईस्वी के आसपास गुप्त काल में हुआ, यानी ये भी गुप्तकालीन रचना मानी जाती है। और जब इसमें 1 लाख श्लोक हो गए तो इसका नाम महाभारत पड़ा। और चूंकि इसमें 1 लाख श्लोक है इसीलिए इसे सतसाहस्री, सतसाहस्री संहिता भी कहा जाता है। अब सत का मतलब होता है 100, सहस्री मतलब उसी में हजार लगा दीजिए तो 100 हजार कहने का मतलब सीधा सा हुआ 1 लाख। तो इस तरीके से 1 लाख श्लोकों से संपूर्ण ये जो है ग्रंथ है, इसीलिए इसका नाम सतसाहसी संहिता भी है। आप सब जानते ही हैं कि इसमें कौरवों और पांडवों के युद्ध की कथा है, जिसका नाम ही है महाभारत, कुरुक्षेत्र के मैदान में लड़ा गया। ये सारी बातें आप सब जानते हैं। इसमें वैदिक जन भरत के वंशजों की कथा है और हस्तिनापुर राज्य की कथा का वर्णन इससे प्रारंभ होता है। लेकिन इसमें जो अन्य महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि इसमें कुल 18 पर्व हैं, यानी जो अध्याय है इनको पर्व कहा गया। इसमें कुल 18 पर्व हैं और जो इसका छठा पर्व है, छठे पर्व का नाम जो है वो है भीष्म पर्व। भीष्म पर्व ये इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इन 18 पर्वों में से जो छठा अध्याय या छठा पर्व है भीष्म पर्व, इसी में भगवान कृष्ण का वो उपदेश है, वो संदेश है जो उन्होंने युद्ध के मैदान में अर्जुन को दिया था, और इसी को हम कहते हैं श्रीमद् भगवत गीता। तो श्रीमद् भगवत गीता भी महाभारत का ही, श्रीमद् भगवत गीता भी महाभारत का ही एक अंश है। श्रीमद् भगवत समझ ही रहे, श्रीमद् मतलब भगवान श्री कृष्ण की बात हो रही है, ठीक है, भगवत यानी भगवान। तो श्रीमद् भगवत यानी भगवान श्री कृष्ण के द्वारा जो गीतोपदेश दिया गया, जो गीत गाया गया, यानी अर्जुन को जो उन्होंने अपने संदेश दिए, जिसमें उन्होंने यहाँ पर जीवन के तीन महत्वपूर्ण पक्षों पर बात की है, वो है कर्म योग, भक्ति योग और ज्ञान योग। इनका एक समन्वय दिखाई देता। इसमें कर्म योग की प्रधानता दिखाई देती है क्योंकि वो अर्जुन को कर्म के प्रति ही सचेत करते हैं। मनुष्य का जन्म ही अपने कर्मों को करने के लिए हुआ है और वो कर्म से विमुख ना हो, इसी का इसमें उपदेश मिलता है श्रीमद् भगवत गीता में। तो आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्या है कि श्रीमद् भगवत गीता जो है वो महाभारत के किस पर्व का भाग है, छठे पर्व का, जिसका नाम है भीष्म पर्व। इसमें भगवान कृष्ण द्वारा अर्जुन को युद्ध के मैदान में दिया गया उपदेश या सरमन शामिल है। तो ये महाभारत के संदर्भ में कुछ महत्वपूर्ण बातें थीं। तो कुल मिलाकर के आज आपने जो है वो भारतीय संस्कृत के कुछ अन्य आधारभूत ग्रंथों के बारे में पढ़ा। उम्मीद करता हूँ कि ये तीनों चीज़ें समझ में आ गई होंगी। स्मृतियाँ क्या हैं, पुराण क्या हैं और महाभारत रामायण किस तरह से भारत के प्राचीनतम महाकाव्य हैं। अब इसके आगे हम लोग यहाँ पर लौकिक साहित्यों पर बात करेंगे, यानी भारतीय इतिहास के विषय में जानकारी देने वाले कुछ सेकुलर टेक्स्ट हैं, कुछ लौकिक ग्रंथ हैं, जैसे अर्थशास्त्र मैंने कहा एक उदाहरण है, कल्हण की राजतरंगिणी एक उदाहरण है। इस तरह के कुछ महत्वपूर्ण ग्रंथों पर बात करेंगे और फिर इसके बाद विदेशियों का विवरण पढ़ेंगे और आपका ये अध्याय संपूर्ण हो जाएगा। तो चलिए आज के लिए इतना इनफ है। आप सब इसको पूरा नोटिंग कर लीजिएगा और एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिएगा। उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपके लिए काफ़ी उपयोगी रहा होगा। बाकी कुछ फर्दर जानकारी के साथ कल मैं साढ़े सात बजे सुबह आपके सामने फिर होऊंगा। तब तक के लिए आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं।